अब गाइस एक अच्छे PC स्क्राइब को डूरना किसी टेंचन से कम नहीं है क्योंकि आजकल हर एक बंदे की अलग लग स्पेसिफिकेशन से है कुछ लोग लो एंड PC में यूज करना चाते हैं कुछ लोग गेमिंग के लिए यूज करना चाते हैं कुछ लोग लाइफ स्टीम से पहला सॉफ्ट्वेर उसका नाम है OBS Studio इसके बारे में तुम मैंसे मैक्सम लोगों ने सुनोगा काफी अच्छा सॉफ्ट्वेर है इसके तुम लाइफ स्ट्रीम कर सकते हो गेमिंग वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो और साथ-स्याद एक नॉर्मली अपनी PC की स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हो बड़ यहां पर एक प्रॉब्लम आती है कि अगर किसी का लो एंड PC है तो उसमें थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ सकती है क्योंकि इसमें कम से कम मिनिम्म तुमको चार्ज भी तक रहा होनी चाहिए उसके बाद यह अच्छा खासा रन करेगा तुमार यह PC को रिकॉर्ड करते टाइम तो बढ़ते हैं दूसरे सॉफ्ट्वेर के रहा जो की परसली मेरा फेप्रेट है और इसको मैं काफी देर से यूज करते आ रहा हूं सॉफ्ट्वेर का नाम है बैंडी कैन अब इस सॉफ्ट्वेर की सबसे अच्छी बात जो है इसको तुम पीसी में भी उज़ कर सकते हो मतलब मैं इसको दो जी भी रह में भी यूज किया और वहां पे भी बिल्कुल परफेक्टली रन करता है और दूसरी जो इंपॉर्टन बात है इसकी वह एक यालो डॉत होता है ना माउस के पर वो भी तुम कर सकते हो जिससे तुमारी स्क्रीन जब रिकॉर्ड होती है वो और ज्यादा अच्छी दिखती है बाकि अगर मैं तुम्हें एक्जैंपल कता हूँ अभी तुम एक्जैंपल देख सकते हो कैसी पीसी की स्क्रीन है रिकॉर्ड होती है इस सौफ्ट्वेर के थ्रू तो इसका डाउन्लोड निंग भी तुम्हें करना है बिल्कुल फ्री में और कैसे यूज करना है पाक यही थी कुछ दो सौफ्ट्वेर्ट जो की सबसे बैस्ट होती है एक पीसी की स्क्रीन को रिकॉर्ड करते टाइम तो मैं मिलता आपसे अगली बड़ो में तब तक के लिए बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइ झाल